हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे ब्रेड से बनने वाली रेसिपी। ब्रेड्स का रेसिपी बनाएंगे, जो कि मैं चार पांच ब्रेड ली हूँ और यहाँ पे एक कप मैं ले रही हूँ दही। अब दही में हम क्या करेंगे, जितना दही लिए हैं ना सेम उतने ही पानी लेंगे। अब दोनों को मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। फेंटने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा ब्रेड है ना उसको हम इसमें डाल देंगे। तो अगर आपका ताज़ा ब्रेड है तभी भी चलेगा, और दो तीन दिन का ब्रेड है तभी भी चलेगा। कोई सा भी ब्रेड होना चाहिए, सिर्फ ब्रेड होना चाहिए, चाहे ताज़ा रहे या फिर दो तीन दिन का रहे। तो हम दही में इसे डिप करके इसको हम रख दिए हैं फूलने के लिए। और यहाँ पे हम चटनी का तैयारी कर रहे हैं। तो एक मुट्ठी में हरा धनिया ली हूँ, जार में डाल दिए मिक्सी जार में। अब यहाँ पे दो हरी मिर्च, दो तीन लहसुन का कली डाल दिए हैं, थोड़ा सा नमक डालेंगे और डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा सत्तू मैं डाल रही हूँ। इसके जगह पे अगर भुना हुआ चना है आपके पास तो वो भी डाल सकते हैं आप, लेकिन मेरे पास नहीं था, सत्तू था तो मैं वही डाल दी। और यहाँ पे हाफ कप मैं दही डाल रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसका हम फाइन सा चटनी पीस के रेडी कर लेंगे। ये बहुत टेस्टी और अच्छा सा चटनी बन के रेडी होता है। अगर आपको थोड़ा सा खट्टा मीठा चाहिए तो आप इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं, एक दो चम्मच। तो हमारा चटनी जो था वो बातों बातों में रेडी हो गया। अब इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं और जार को साफ़ नहीं करेंगे। इसी जार में जो हम ब्रेड को दही के साथ भिगा के रखे हैं ना, उसको डाल के हम पीसेंगे। इसका हमें पेस्ट बनाना है, इसके लिए मतलब पीस के हम रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल देती हूँ एक दो करछी जितना भी लेता है, छोटा सा जार है इसलिए, अगर बड़ा जार है तो सभी को आप एक ही साथ पीस सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो करछी डाल रही हूँ दही और ब्रेड को। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा कुछ चटपटे फ्लेवर के लिए हम मसाले ऐड करेंगे, जैसे दो हरी मिर्च और थोड़ा सा यहाँ पे मैं डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा का पाउडर। आप साबुत जीरा भी डाल सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। और इसको हम पीस लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको पीस के दूसरे बाउल में निकाल लेंगे। उसके बाद और जो बचा हुआ है दही, उसके साथ हम यहाँ पे थोड़ा सा अपना जो हमारा बैटर है उसको गाढ़ा करने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं सूजी। सूजी की जगह पे आप चावल का आटा वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन सूजी से क्या है ना, ये पानी को भी ऑब्जॉर्ब करता है और बहुत ये टेस्टी हेल्दी सा नाश्ता बनता है इससे। तो वो डाल के और जो ब्रेड बचा हुआ था उसको डाल के हम इसको पीस के रेडी कर लिए हैं। तो हमारा जो घोल था वो हमारा अच्छी तरह से रेडी हो गया। अब इसमें कुछ सब्जियां हम ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पे मैं एक बड़ा साइज़ का प्याज ली हूँ जिसको बारीक काट लिए हैं, और थोड़ा सा पत्ता गोभी मैं ली हूँ, थोड़ा सा आधा कटोरी, आधा कटोरी प्याज था, आधा कटोरी पत्ता गोभी, और इसमें एक मैं गाजर डाली हूँ, बड़ा साइज़ का गाजर था तो एक कटोरी हो गया, उसको डाल दिए हैं। मतलब सब्जियाँ आप अपने मुताबिक से डाल सकते हैं, मटर वगैरह है तो वो सब भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं धनिया पत्ता डाल दी हूँ।
अब हम क्या करेंगे, इसमें दो हरी मिर्च भी मैं काट के डाली हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा तीखा चटपटा बनाने के लिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो पीसने वक्त में डाले थे तभी नहीं डालने हैं। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डाली हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। अब नमक डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको मिक्स करेंगे और कुछ एक्स्ट्रा मसाला नहीं डालना है क्योंकि पीसने वक्त में ही हम डाल दिए थे इसमें, इसलिए हम दोबारा नहीं डालेंगे। अब सभी को मिक्स करेंगे। अगर आपको पतला लग रहा है तो सूजी और ऐड कर दीजिए, अगर नहीं तो अगर ब्रेड है तो ब्रेड ही एक दो डाल दीजिए, नहीं तो फिर ठीक है तो अच्छा बात है। अब यहाँ पे सभी को मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं खाने वाला जो मीठा सोडा होता है ना वो डाली हूँ। इसे डालना है लास्ट में, जब हमें पकाना है तभी भी। तो उधर गैस पे मैं तवा को रखी हूँ जो कि गर्म हो रहा है। अब इसे डाल के मिक्स करेंगे। इसके जगह पे आप इनो वगैरह भी डाल सकते हैं। तो हम क्या किए देखिए मैं मिक्स कर ली हूँ। तो हमारा जो घोल है ना वो अच्छी तरह से था, जैसा मतलब हम चाहिए वैसा था। अगर आपका पतला है तो सूजी ऐड कीजिए, नहीं तो थोड़ा सा इसमें ब्रेड भी डाल सकते हैं। अब यहाँ तवा गर्म हो गया था, थोड़ा सा तेल डाल के इसको हम ग्रीस कर लिए हैं और एक करछे डाली हूँ और उसको फैला दिए हैं। पूरे तवे पे नहीं फैलाएंगे हम, पैन पे सिर्फ थोड़ा सा बीच में ही फैलाएंगे, मतलब जितना साइज़ का आप बनाना चाहते हैं ना उतना साइज़ का। और इसे ढक के मैं पकने दी। एक साइड से ये पक गया था तो इसे मैं टर्न कर ली, पलट ली मैं, और दूसरे साइड से भी अच्छी तरह से पकने देंगे और निकाल देंगे। तो है ना टेस्टी हेल्दी सा नाश्ता, क्योंकि बच्चे ना अधिकतर सब्जियां वगैरह खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप इस तरह करके बना के इसे दे सकते हैं। और जो हमारा ब्रेड था वो भी था, आटा वाला ब्रेड था, तो वो भी हेल्दी है, ये भी सभी चीज़ हेल्दी हेल्दी है। तो बहुत अच्छा सा टेस्टी सा नाश्ता ये बन के रेडी हो गया। तो इसे इसे आप ना चाहें तो बच्चों को लंच वगैरह में भी डाल सकते हैं या फिर सुबह सुबह आप इसे बना सकते हैं फटाफट। अगर आपका आटा गूंदना, रोटी बेलना ये सब पसंद नहीं है तो आप इसे फटाफट सा बना के रेडी कर सकते हैं। या फिर ब्रेड ऐसी आप जैम वगैरह के साथ खा खा के बोर हो गए हैं तो बच्चों को आप इस तरह करके भी दे सकते हैं, इसमें सब्जियां वगैरह है। तो इसी तरह करके हम दूसरा भी बना के रेडी कर लेंगे सेम प्रोसेस से। आप चाहें तो इसको आप जैसे कि आप ऐसा बनाए हैं तो आप चाहें तो इसको जैसे कि इडली वगैरह हम बनाते हैं ना उस तरह करके कटोरी में भी आप बना सकते हैं या फिर तवे पे भी इस तरह करके पका सकते हैं, कैसे भी पकाएं, लेकिन ये बहुत टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता बन के रेडी होता है। तो ये था हमारा ब्रेड का नाश्ता। तो आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ब्रेड का मैं बहुत सारा रेसिपी डाली हूँ, उसमें से एक ये भी था। आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और जो नए दोस्त चैनल पे आते हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हाँ पूरा वॉच कीजिएगा वीडियो को, कमेंट भी कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइएगा ताकि आगे का रेसिपी आपको मिले।
तो यहाँ पे देखिए मैं ज़्यादा नहीं, चार ही बनाई थी और मैं रख दी थी, क्योंकि मैं बच्चों को सोची कि मैं टिफ़िन में दूँगी, इसके लिए मैं थोड़ा सा घोल को रख दी थी। और यहाँ पे सिर्फ रेसिपी के लिए मैं यहाँ पे चार ही बनाई थी रोटियाँ, ये ब्रेड वाला रोटी। और यहाँ पे चटनी भी है चटपटा सा, तो कितना हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता बन गया। चटनी भी अच्छा है, दही के साथ है तो खट्टा मीठा एकदम टेस्टी सा। और ये हमारा जो ब्रेड का रोटी है वो भी बहुत अच्छा सा बन के रेडी हो गया। या फिर आप इसे पैनकेक भी बोल सकते हैं ब्रेड का। तो आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, अच्छा लगा तो शेयर भी कीजिएगा।